दोस्तों, ये कोई आपका भाई Windows 10 operating system नहीं है। बट यार कुछ Windows से कम भी नहीं है। यस यहाँ मैं बात कर रहा हूँ भाई deepin os की। नाम से तो लगता है भाई कुछ इंडियन फैमिलियर नेम है। बट एक्चुअली भाई ये एक लिनक्स का डिस्ट्रो है और सबसे गदर चीज़, इसके अंदर भाई आपको Android Windows या फिर लिनक्स ये तीनों का फुल सपोर्ट मिलता है। बेसिकली ऐप का सपोर्ट यहाँ पे दिख जाता है। साथ ही साथ भाई इंटरफेस is quite similar मतलब हमने इसको ट्राई करा। Windows 10 से तो काफ़ी हद तक सिमिलर लगता है। और हाँ अगर चेंज कर दोगे तो Windows 12 से भी आप इसको कम मत समझो। बाकी चीज़ें बहुत अच्छी है यार एडवांस लुक के साथ आता है। है ये लिनक्स का, पर बिल्कुल आप यार यकीन नहीं करोगे इस वीडियो के बाद लिनक्स भी ऐसी चीज़ें बना सकते हैं। बिल्कुल सर, आज ट्राई आउट करेंगे ना, चीज़ें खुल के आएगी। लाइक स्टोर में इनके जो ऐप्स मिलते हैं, हैरान हो जाओगे भाई क्या क्या कुछ मिल रहा है। Not just by store और ये सब इंटरफेस आप बहुत सारा पर्सनल काम भी कर सकते हो बट एट the end भाई ये लिनक्स का ये चीज़ याद रखना। तो क्या कुछ मिलता है, थोड़ा एक ओवरव्यू करते हैं। सबसे पहले इसको Download कहाँ से कर सकते हो इन सिंपल ओके यार, फटाफट से थोड़ा इंस्टॉल दिखा देता हूँ, कुछ ज़्यादा बड़ी दिक्कत तो है नहीं सेम जैसे Windows Windows करते हैं ना, ये आप लिखोगे डिपिन नाम से तो ऐसा लगा डिपिन भाई क्या क्या चल रहा है मतलब उस तरीके का फील आता है बट ये इनकी यार वेबसाइट आ जाएगी, आपको टॉप पे दिख जाएगी। लिनक्स की तरफ़ से लिनक्स का डिस्ट्रो भाई एक आप बोल सकते हो तो लिनक्स के कर्नल पे। अब ये यहाँ पे कुछ यार चीज़ें मिल जाती है। देखो वेबसाइट पे इनकी यार मैंने चीज़ें देखी, कुछ ऐसा फैसिनेटेड नहीं है बट हाँ ये देखो कुछ चीज़ें आपको मिल जाती है, किस पे बेस है आप ये सब चीज़ें देख सकते हो। मेरे हिसाब से तो यार फैंटास्टिक है लुक वाइज भी हो गया और सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। तो देखो ये आप मेजर पे आओगे और ये इनका भी ट्वेंटी वर्जन रिलीज़ यही मैं ट्राई करने जा रहा हूँ। वैसे आप हो सके तो स्टेबल ट्राई करना ट्वेंटी वाला बट मैं ट्वेंटी थ्री भी चल जाएगा अपने को क्या है। एक बार ये देखो Download पेज पे आ जाओगे। एक चीज़ मैंने नोटिस करा भाई इंडिया में खास करके इनके ये सब के ना बड़े कम स्पीड आती है। तो हो सके तो आप बिट टोरेंट ये ये एक है प्रेफरेबल जहाँ से आप यार फास्टली Download कर सकते हो। उसके बाद तो सिंपल भाई रूफूज ओपन करो, ये इसकी मैंने आईएसओ फ़ाइल कर रखी है, इसको मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया, मैंने अपनी सिक्सटीन जीबी पेन ड्राइव लगा दी स्टार्ट कर दो, यहाँ से आपका बूटेबल ड्राइव बनना शुरू हो जाएगा। थोड़ा टाइम लगता है, पांच छह मिनट तो आपको वेट करना पड़ेगा। ये चीज़ रेडी हो गई सिंपल फिर अपने पीसी के अंदर मैंने यहाँ पे मिनी पीसी यूज़ करा है। सिंपल ये पेन ड्राइव घुसेड़ो और स्टार्ट कर दो। अब इसका इंटरफेस बहुत सिंपल है भाई, आपको वही सबसे पहले लैंग्वेज वैंग्वेज सेलेक्ट करने। एक चीज़ मैंने नोटिस आउट करी, यहाँ पे आपको पार्टीशन वाला भी ऑप्शन है कि अगर आप चाहो तो पार्टीशन क्रिएट करके डुअल बूट कर सकते हो, बट मैंने क्लीन करा तो पूरी ड्राइव क्लीन हो गई, उसमें इंस्टॉल हुए। ये थोड़ा सिंपल रहता है और ज़्यादा समस्या नहीं, तो हमने यही कर दिया। एक बार इंस्टॉल हो जाएगी तो फिर बस थोड़ा बहुत सेटअप आ जाता है, लैंग्वेज वैंग्वेज कंट्री वंट्री टाइम जोन ये सब, तो ये सब सेट कर दिया ना, काम डन हो गया भाई। मेन इंटरफेस पे आप डायरेक्टली रीच आउट कर जाओगे। चलिए दोस्तों यहाँ पे आ चुके हैं ऑन स्क्रीन पे। अब सबसे पहले यार थोड़ा कस्टमाइज लेवल पे देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे मिलने वाला है। सबसे पहले तो भाई जो इंटरफेस आता है इसका वो तो क्वाइट गुड है, बट हाँ लॉगिन इंटरफेस को यार नजरअंदाज नहीं कर सकते हो। क्या स्क्रीन आती है, मतलब हाँ एनिमेशन भरपूर मिलेंगे, इसलिए मैं बोल रहा था इसके लिए आपको यार एक डिसेंट और एक नॉर्मल पीसी रहना तो ज्यादा अच्छी रहेगा, क्योंकि यार थोड़ा है इसमें ग्राफिक्स ग्राफिक्स अच्छे डाले। लिनक्स है तो क्या कमजोर समझ रहे हो। बाकी आओ अब इंटरफेस पे देखें। अब सबसे पहले तो भाई डिजाइन और यूजर इंटरफेस सबसे मेन चीज रहती है, तो ये रहा आपके स्क्रीन पे, मतलब इट्स कंप्लीटली लुक लाइक यार Windows 10, आप खुद देख सकते हो। साइड में आइकन मिलते हैं, इधर के साइड मिलते हैं, Windows से काफी हद तक सिमिलर लाइक लगता है। बाकी इंटरफेस तो यार सेम ही है। और आगे अगर बात करूं तो यहाँ पे देखो Windows 10 की तरह ये लॉन्च वाला मिलता है, यहाँ पे इनका अपना इन्होंने डाल रखा है और बहुत स्मूथ चलता है, मतलब हाँ एक्सपीरियंस बहुत तगड़ा है।
ये एक लिनक्स का ऐसा वर्जन है जो यार आप ट्राई कर सकते हो, मतलब अच्छा लगा मेरे को यूज करने पे। साथ ही साथ ऐप डिजाइनिंग हो गया या एक स्मूथनेस, प्रीलोडेड ऐप आपको इंपॉर्टेंट लाइक लिब्रा ऑफिस ये सब तो मिल ही जाते हैं, या जितने भी आपको वीडियो स्ट्रीमिंग के लिए हो गए या फिर टर्मिनल या लिनक्स की जितनी चीजें होती है, इवन स्टोर तो हमें मिलता ही है, तो सारा काम हो ही जाएगा। तो इंटरफेस इज क्वाइट सिंपल जैसा रहता है, यहाँ पे आपको मेजर ऐप मिल जाते हैं। इवन इसको मैंने यार फाइल मैनेजर देखा कहाँ गया, ये रहा शायद फाइल मैनेजर है, हाँ ये देखो। अब ये यार वैसे तो अब यार लिनक्स ने अपना जितने भी मैं देख रहा हूँ लेटेस्ट वर्जन नोम वर्जन वाले हैं उन पे मैंने देखा ऐसा ही आपको मिलता है। तो यहाँ पे देखो यार जितना टेन की तरह है ना उसी तरीके का लग रहा है, सेम कुछ अलग लग रहा है आपको, बस हाँ नाम हो सकते हैं, बाकी ये रिसेंट आ गया, होम आ गया, डेस्कटॉप और वही वीडियो वाला एकदम सेम भाई, एकदम सेम। बाकी हाँ इससे क्या होता है ना, अगर आप विंडोज टेन से स्विच भी करते हो, लिनक्स को फर्स्ट टाइम यूज करने वाले हो बनते हो, तब भी आपके पास यार काफी बड़ा एडवांटेज रहता है जब ऐसी ऐसी चीजें आपको प्रीलोडेड ही मिलती है। तो यही बात है। बाकी हाँ ये सब तो यार बेसिक हो गया कि आपको क्या लुक के हिसाब से मिल रहा है, ये तो एक तरफा की बात हो गई। दूसरे साइड में आओगे तो आपको और चीजें मिलती है, ये मस्त लगा। यहाँ पे वही डेट टाइम आ गया, नोटिफिकेशन पैनल अगेन जैसा अपना विंडोज टेन पे है वैसे उससे भी थोड़ा अच्छा ही लग रहा है, मैं तो बोलूंगा विंडोज से भी ज्यादा स्मूथ है ये। इसके अलावा ये डेस्कटॉप वाला बटन आपको पता ही होगा, वो भी यहाँ पे मिलता है, टाइम डेट आ गया, ये सब हो गया। ये बेसिक इसका इंटरफेस हो गया, सिंपल सेम एकदम, आपको कोई भी फर्क नहीं लगेगा। लिनक्स पे आओगे तो चीजें भी मिलेगी साथ में, ये तो है ही। अगर इसके अलावा भाई सेटिंग्स की बात करें, मजा तो यहाँ पे गलत आ जाता है। सेटिंग इनका काफी सिंपल है, यहाँ पे अकाउंट सेक्शन में आप जाओगे ना तो यहाँ पर्सनलाइज में सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ। पर्सनलाइज में आपको चार पांच चीजें मिलती है, सब मेन है। सबसे पहले डॉग स्टाइल देखो इसका यार, ये देखो यहाँ पे फैशन मोड, ये मेरे को ज्यादा अच्छा लगा, बट हाँ काफी लोग विंडोज टेन से सिमिलर रखते हो तो ये वाला सही है। बाकी यार फैशन मोड तो ये है ना, ये अलग ही लगता है लुक में, देख रहे हो, मतलब सारी चीजें आपकी। ये कुछ Windows 12 टाइप का, क्योंकि Windows 12 में टास्क बार ऊपर आ जाएगा, here you can see ऊपर आ चुका है, साथ में चीजें आपकी जिस तरीके से सेम टू सेम वैसा ही लगता है। इवन आपके पास बहुत सारी चीजें, लोकेशन भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, ये देख रहे हो बॉटम में ज्यादा अच्छा लगता है। और इसके अलावा कीप करना चाहते हो स्मॉल आइकन साइज, ये देख रहे हो बड़े भी कर सकते हैं, क्या मतलब एकदम मैक टाइप का भी फील ले सकते हो। बाकी विंडो ठीक है, यहाँ पे कुछ आप पॉइंटेड कर सकते हो क्या चीजें आपको चाहिए, यहाँ ट्रे में वो सब चीजें आ गई। फॉन्ट चेंज हो जाएगा यार, कर्सर आप चेंज कर सकते हो, ये सब विंडोज में भी जैसा रहता है। आइकन थीम यहाँ पे मिलती है, जैसे हम आइकन पैक नहीं डालते हैं फोन वोन में, उस तरीके की कुछ चीज तो आपको यहाँ पे देखो अलग अलग आइकन डल रहे हैं, देख रहे हो, जो आपको पसंद है। मुझे तो ये वाला ज्यादा सही लगा, इसकी सेटिंग ब्लू है <laughs> ये भी बढ़िया है। बाकी जनरल सेटिंग में आपको डार्क मोड मिल जाएगा, डार्क मोड लुक फैंटास्टिक है, डार्क मोड यार क्या गजब लगता है देखने, एशियंट कलर, ये सब चीजें, मतलब बहुत सारी चीजें आ जाती है। मेन इनका भाई अकाउंट आ जाता है सबसे पहले, जहां पे मेजर आपकी आईडी वाईडी डल सकती है, यहाँ पासवर्ड वासवर्ड सब मैनेज हो जाता है। डिस्प्ले आ गया मेन, उसके बाद आपकी जहां से यार आप रेजोल्यूशन वेजोल्यूशन कर, नेटवर्क में आपका वाईफाई अगर आप कनेक्ट करते हो, मैंने वायर्ड कर रखा है, पर्सनलाइज तो बता ही दिया। डिफॉल्ट ऐप यहाँ से आप स्विच कर सकते हो, बहुत ईजी है। और बाकी बेसिक है जितना रहता है ना, date and time, sound notification, power, मतलब जितना मैनेजेबल चीजें हैं। लैपटॉप में डालते हो तो पावर सेटिंग का अच्छा यूज कर सकते हो, माउस कीबोर्ड अपडेट इसमें रेगुलर। देखो सबसे पहले तो आप इसको इंस्टॉल करोगे ना तो अपडेट जरूर करना, वरना यार चीजें सही से चल नहीं रही थी। तो मैंने पहले अपडेट अपडेट करा सबको अच्छे से, अब सब सेट है। बाकी ये इसका बेसिक यार मैंने आपको वो टूर टाइप का करा दिया। देखो सेटिंग हो गया, उसके अलावा आपको ब्राउजर इसके अंदर मिलता ही है। ब्राउजर में आप जो चाहे वो आराम से यहाँ पे सर्च वर्च कर सकते हो, जैसे अपना यूट्यूब डाला मैंने देखा इनका गूगल ही है शायद डिफॉल्ट सर्च इंजन फुल। यहाँ पे आप हमारी ही विंडो भाई इंजॉय कर सकते हो धुआंधार फुल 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 एक्स के साथ, मतलब हाँ हाई क्वालिटी में आपको सब कुछ मिल जाता है। ये चीज अच्छी लगी यार, सारी चीज तो यार विंडो से स्मूथर भी है और बेटर भी है। इसके अलावा इनका सबसे बड़ी चीज जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जो मजा भी आएगा देख के, इनका ऐप स्टोर। ऐप स्टोर कहाँ गया भाई साहब, यहीं पे तो था, here it is. तो ऐप स्टोर काफी अगेन इन्होंने सिंपल रखा है और इसको भी अपडेट करना जरूरी है, कर लेना वरना चीजें नहीं चलती। एक चीज आप और नोटिस करो, यहाँ पे टाइप देख रहे हो, एक लिनक्स का इन्होंने अपना डाल रखा है, Windows 11 के भी ऐप आप कर सकते हो, एंड्रॉइड भी। हाँ इनका ऐप स्टोर मतलब कॉम्पेटिबल है। ये देखो ये Windows के तो ये लोग अपना Vine यूज करते हैं, आप लोग जानते हो, जैसे अपना Windows में Windows Subsystem for Linux है ना, उस तरीके का। एंड्रॉइड के लिए भी इन्होंने अपना सब सिस्टम बना रखा है, तो ऐसे करके चला देते हैं ऐप। हाँ एडिटर चॉइस में आप जाओगे तो यहाँ पे कुछ ऐप मिल जाएगा। स्टार्टिंग में ना स्टोर चल नहीं रहा था तो मैंने अपडेट करा फिर चला, वरना तो ये देखो ये वाला एरर आने लग गया था। क्या हो गया सही देखा आपने, तो वो थोड़ा सा है यहाँ पे ग्लिच, ये बीटा वर्जन भी तो है। और यहाँ पे आपको सारे ऐप मिल जाते हैं, Android Windows और सबके ऐप इन्होंने डाल रखे हैं अपने स्टोर पे। कैटेगरी में जाओगे तो अगेन यार कैटेगरी वाइज जो भी रहता है आपको ऐप मिल जाएंगे अलग अलग, जितने भी आपकी स्ट्रीमिंग सर्विस है उसके हिसाब से। मैनेज में यार वही अपडेट अपडेट मैनेज कर सकते हो। मैं स्क्रीन रिकॉर्डर यहाँ पे डाला था तो ऐसे करके आप चीजें कर सकते हो। मैनेजेबल ऐप बेस्ट है, लुक वाइज भी बेहतरीन है, ऐप वेब चला सकते हो, डेंजर है यार, मजा आ गया। बाकी दोस्तों ये कंप्लीटली ओवरऑल सीन था। देखो इंटरफेस हो गया, सब कुछ मिलता है, इसमें चीजें बड़ी अच्छी है। बट हाँ ये चीज याद रखना, ये लिनक्स का वर्जन है। लिनक्स का होने के कारण भाई आप जो गेमिंग करना चाहते हो या बहुत हद तक पर्सनल वर्किंग, शायद वो एक लिमिट तक रह जाए। देखो अगर आपको लिनक्स का शौक है you can try this version, और अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो मैं बोलूंगा डुअल बूट में सेट करके देखो तो ज्यादा अच्छा है। बट हाँ डुअल बूट में आपको थोड़ा कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, इसके लिए आप हमारी काली लिनक्स वाली वीडियो देख सकते हो, उससे एक आइडिया लग जाएगा। इन नियर बताऊं तो भाई देखो ये वर्जन थोड़ा सा एडवांस है, मतलब इसका लुक भी है बढ़िया, थोड़ा स्मूथनेस ट्रांजिशन ये सब काफी कुछ इसमें डाले गए। तो इसके कारण होता क्या है ना भाई, समझ चुके हो आप लोग, सिस्टम पे लोड आता है। तो अगेन आपके पास यार मिनिमम चार जीबी रैम रहे तो सही है, डुअल कोर प्रोसेसर, उससे कम में आप चलाने जाओगे चल तो जाएगा। लिनक्स है भाई, लिनक्स तो कम वम रैम में भी आराम से चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं, बट तब भी एक जो स्मूथनेस होती है वो शायद थोड़ी कम दिखेगी, ऐसा भी हो सकता है। बाकी मैं प्रेफर करूंगा डुअल बूट या वर्चुअल मशीन में पहले चलाओ, अगर पसंद आता है then you can go for it, बहुत सिंपल है। बाकी ये कंप्लीटली ओवरऑल सीन था। होप सो यार वीडियो पसंद आई है, अगर पसंद आए तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।